सर बताई आग जो प्रेस्मीट ना है क्या मकसद है इसका असलाव अलेकुम रावतुलाहिव वरकाता है सबसे पहले में दो दिन पहले जो आप लोगों के सामने प्रेस्मीट किया था उसके अंदर अधुरी रहे गई थी इंफुरमेशन तो उसके बाद मैं दो दिन के बाद बख्या इंफुरमेशन कलेक्ट करके आज आप लोगों के सामने केहने के लिए आया हूं उस टेम पर वीडियो भी बहुत बड़ी हो गई थी 20-22 मिनिट की तो ये कुछ चार-पांच बात हैं बचा कर रखा था आप लोगों के सामने आज शेयर करेंगे बोलके तो इसलिए मैं आज आप लोगों को बुलाया हूँ सबसे पहले मैं आप लोगों को ये खुलासा कर देना चाहता हूँ कि यस आरिफ पाशा साहब और इमरान पाशा साहब 2005 में जमीर रहमत कान साहब को शामराज पेट करें या मेले के लिए बुला लेकर आए इसमें कोई शक नहीं है और सही है उन्होंने भी माना है लेकिन इसके पीचे वज़ाब भी बहुत बड़ी थी जमीर रहमत कान साहब 2004 का एलेक्शन जयनेगर से हार कर 2005 में जब चामराज पेट को आए उस टेम पर चामराज पेट का माहूल बहुत खराब था गैंग वारें चल रही थी उदर अलताफ खान साहब के फैमिली में और इनके उस इम्रान पाशार उनके घर में तो उस हिसाब से अलताफ खान में एक हज़दा फन मारे जैसा मार कर उस महले को पूरे इलाखे को चाप्चर करकर बैठा था उस टेम पर इन लोगों को एक सहारी की जरूर थी उसके लिए जमीर आहमत कान साहब को उस एरिया में लेकर आए इसमें कोई दो राए नहीं है ये पूरी उदर की आवाम को भी मालूम है और उसके साथ साथ 2005 में आए एलक्षन भी जीत गए एलक्षन जीतने के बाद पहला काम उन्होंने ये कर दिया था कि जो उदर की बीजेपी यम्मल है प्रमिला निसरगी उन्हें ने उदर रहते हुए जो 2005 का एलक्षन जीतने के बाद नीदगे के अंदर दिवार में किराक आ गई लेकिन हाखिकत में पूरा खोल जोड कर बोलना नहीं चाहिए मुझे लेकिन फिर भी बोल रहा हूं आप लोगों के सामने उस इदगे का क्रैक को बंद करकर उस इदगे को बचाने के लिए उस टेम पर जो काम उन्होंने उदर के हारे लिए प्रमिला निसरगी को साथ लेक से लोगों के दिल में घर बना लिए तो और उसके साथ साथ 2008 में जगह तो बन गई थी 2005 के बाद फिर 2008 में एलेक्शन आता है तो उस टेम पर 2008 का एलेक्शन आपोजिट आकर सहीद आमद रहते हैं कांग्रेस से उस टेम पर जनता दल का कुछ उदर ज्यादा वोटिंग नहीं रहते हैं जनता दल का कुछ उदर बेस भी नहीं रहता है यह मिलने के लिए चार या पांच सहजार वोटिंग थी बस उस टेम पर 2005 में उन् 235 से 22,000 वोट लेते हैं 22,000 वोट लेकर उदर से वह वाट से खास कर जीत हासिल करते हैं तो उसके साथ साथ उसी टेम पर उसी अरसे में आरिफ पाशा साथ तीन बार तीन बार कॉंसलर रहते हैं उदर आल्रेडी उसी दवरान उनके हार होती है इसडीपे जीत जाती है तो इससे आप अंदाजा लगाईए जब एक अम्मेले को लेकर आकर हम जिताए हमने सहरा पिनाए बोलकर बोलने वाले उस टेम पर कॉंसलर रेलेक्शन आपने क्यों हारा यह एक सवाल सब के दिलों में पैदा होता है और इसके साथ साथ उस टेम प पर इसडीपे जीत जाती है उसके बाद फिर 2013 में अलक्शन आता है उसी 2013 के अंदर फिर एलेक्शन में अंदर आपोजिट आकर ये सिपी बावा आते हैं उस टेमपी भी मुसल्मान के अंडेटी रहते हैं तब भी जमीर आमत खान साथ सिर्फ और एक वाड का बोल रहा है 22,000 वोट लेते हैं तो उस टेमपर 2015 में काउंसलर एलेक्शन आता है काउंसलर एलेक्शन के टेमपर उधर की काउंसलर की सीट जो आज इमराम पाशा उधर से एलेक्शन जीत कर हैं वो यह सीकी हो जाती है उस टेमपर जमीर आमत खान में नहीं ये मेरा बच्चा है इसको मुझे कैसे भी जिता कर लेके आना है काउंसलिंग में बोलकर आज भी गवा है रामलिंग रड़ी साहब और सिद्रा मया साहब पांग्रेस की गवर्मेंट होने के बावजूद उनके साथ क्या तरीखेगा इनका कमिट्मेंट था और इनकी जबान की क्या उनके दिलों में अहिमियत थी उसी टेंपर उन्होंने साबित करकर दिखा दिया औ और यह सीस्टी की सीट को चैंज करकर इम्रान को जनरल बना कर लेकर आके ऐलक्शन में खडा कर जीता कर लेकर आये कि इसको बोलते हैं कुछ करकर लेकर आये बूलकर तो उस टेंपर उसी वाल्ट के अंदर इम्रान पार्शा ने सिर्फ 8000 वोट लेते हैं तो बखिया इनके येरिया में उन्होंने हमने सहरा पिनाया बोलते हैं ना तो बख्या 16,000 वोट कहां गए तो उसी रज़े से जमीर आमद खान साथ ये बोलते हैं कि मुझे उदर की आवाम का इहसान है मुझे उदर की आवाम में जिताई है मुझे उन आवामों का वोट मैं ये समझ कर चलता तो मुझे उदर की आवाम का चामरा ठलके का अवाम का इहसान है लेकिन मुझे फलान जिताया फलान जिताया मैं ये दो लोग जिताया बोलेंगे तो मैं किस कीमत में नहीं मानता बोलकर बोलने का उनका हग भी ये सही है इसके अंदर ये CST की सीट को इमरान पाशा की कैंसल अगर गरेंट कराव जनरल बनाने बना कर लेकर आने में जवी महस्ति पाचशा नहीं कोई गते हैं और उसके साथ साथ यह चुप साथ उस टेम पर अलताफ बीकी अलताफ खान जन्ता दल से आते हैं उस टेम पर वही वार्ड के अंदर फिर बाइस सजा उट लेते हैं जमीर अमाद खान सा यह अवाम का इह नहीं मानेंगे तो किसका इश्बाना है जमीर अमाद खाँ से आप जीत गए अल्ला का करम 2005 में आज तक भी खौम और खौम के लोग उनके वर सवारी कर रहे हैं। और आप लोग दी शवारी किये बेर्यक्त Tours दॉश्ठा में हार गया आज क्ई उनकर पर सवारी नहीं प्र फिर हुए मंनाया तो swimming कि अब जाओ आप जनका दल में रुख जाओ फिर अग्डी बार आपको कांटेस्ट करा कर हम आपको जीता कर लगतरा हैं ऐसा कोई इनके पास जाकर कमिटमेंट किया जीतने वालों के उपर सवारी हारने वालों के उपर उनका हाल भी नहीं पूछना यह हमारे खौवम के खौवलों के जान गलत कंण सब्केसाथ हैं इस किद्रहें लिल्ए Deny Jeeřeg गन्जए बाए लोग ह के दिद्रहेंट सब्सक्रापके साफ़ हैं और इसे ही राम लिंग्रइडी साहब भी अप जो मॉझे केदर हैं जमीरम Aufkan सफके साथ हैं मुझे मालूम है यह दो एक मैं एक दिन इनी के साथ रहे हैं लेकिन इतना सब होने के बावजूद आज आप लोग उनके उपर इंजाम लगा रहे हो मुझे जबान दिये मुझे क्मिट्मेंट किये मुझे लोगों लाकर जिताओंगा बोले उस महलने से तो नहीं बोले कुछ मैं इसके साथ साती और एक नो बातें कहना चाथाएं आज जमीर रमत काङ आज तारीफ का महताच नहीं है आज हमारा लीडर मुझे इसमें फखर मेंसूस होती है जमीर रमत खांगा्ऌसाहब को मैं अपना लीडर मानने में तो आज हाउन के साथ हर खाउम के लोगों को दोनों हातों से सकावत हो रही है और उनका प्यार इनको मिलता जा रहा है उसके लिए हमको उनका शुकर अदा करना है बलके उनकी क्रिटिसाइस करकर उनको बदनाम करने की कोशिश इदर हमको करना नहीं है सिर्फ एक बार काउंसलर बना है एक ही बार तो इतनी जल्दी इतनी बड़ी उड़ान ठीक नहीं है हमारे नज़रिये से वक्त आएगा वक्त का इंतजार करना है उससे पहले आप इतनी बड़े बड़े स्टेटमेंट देकर माहूल को बिगानने का अगर चेह आप कोशिश करोगे वो दिन दूर नहीं है जो दोर से सईद आउमाद कान साहब अलताफ कान साहब ये सीपी बावा जो गए हैं उनकी लिश्ट में आपका भी नाम शामिल होने में उसका उससे देर नहीं लगती और इसके साथ-साथ कुछ लोगों ने इनके फालोर्स खासकर रिम्रान पाशा के फालोर्स मेरे पेश पर आकर उतने जालियां देने के बावज़ों मेरे पेश पर आकर आएमे के पैसे दिलाओ बोल रहे हैं यखी मैं 100% में दिलाओंगा अगर्चे आपके चाहिते लीडर से पूछो एक 15-20 दिन पह रहे हैं कि आपको मेरे ऊपर उमीद है और शायद में देना हो तो मैं आपको इसकता हूं या फिर मैं नहीं देना है Hopusa देना है वहां डणा ऐसे हैं लोगों के लेकर दूब बनकर है आपने बयासर कि बड़ा हो flowers के सातसले आप मेरे अफमेरे दाशार कर पूछने से देथर वहां से आप लोगों को लेकर देने में आपकी मदद करूगा शुक्रिया खुदाफिस